हाँ जी, नया गाना आया है, रूही फिल्म आ रही है ना, आपके वो जो फेवरेट आर्टिस्ट हैं उनकी फिल्म आ रही है।
हम्म
नहीं, हमने उसका ट्रेलर भी किया था, बड़ी अच्छी लग रही थी फिल्म, जब भी कभी आएगी वो देखेंगे।
हम्म।
janhvi और राजकुमार, हाँ कि हाँ वो जो डरौनी सी नहीं है, एक मज़ाहिया सी और डरौनी सी फिल्म आ रही है, तो उसमें एक गाना आया है उसका, अभी इन्होंने रिलीज़ किया है, NADIYON PAAR।
राज राजकुमार राव की अच्छा। हम्म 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 हम्म, हम्म, अच्छा।
तो मैंने, मुझे जो तजस्सुस है ना, जिसकी वजह से मैं करने का दिल किया मेरा, वो ये कि NADIYON PAAR एक बड़ा मशहूर गाना हुआ था पुराना, उसका रीमिक्स आया था और वो बहुत ही ज़्यादा हिट हुआ था, तो बड़ा सुना गया था, बहुत ही अच्छा, यानी कि उसकी, यानी आज भी, आज भी सुनता हूँ मैं उसको, इतना वो मज़ेदार है।
हम्म हम्म अच्छा। हम्म हम्म हम्म
तो वो मैं देखना चाह रहा हूँ कि इन्होंने उसको फिर रीमिक्स किया और फिल्म में लेके आए हैं, तो क्या उसको बिगाड़ा है या उसको बेहतर किया है।
हम्म। अच्छा, गाना वही है?
हाँ, गाना तो सेम ही है ना, वो तो पुराना कोई गाना है जिसको वो बार बार दोबारा बनाते हैं, लेकिन एक जो उसका रीमिक्स हुआ था वो कोई आज से 10-15 साल पहले आया था, वो बहुत ही मशहूर हुआ था और अभी भी जिसे कह रहे हैं ना कि मैं वो वाला वर्जन हमेशा सुनता हूँ।
अच्छा अच्छा। अच्छा। हम्म हम्म हम्म। अच्छा, मुझे तो शाह हुसैन का याद आ रहा है, काफ़ी है उनकी।
हम्म।
NADIYON PAAR Ranjhan दा थाना, कीता कौल ज़रूरी जाना, ਮਿੰਨਤਾਂ ਕਰਾਂ ਮਲਾਹ ਦੇ ਨਾਲ, हैं?
तो ये वही है। हम्म, ये वही है,
ਨਿਊ ਲਾ ਲਿਆ ਬੇਪਰਵਾਹ ਦੇ ਨਾਲ।
ये वही है।
फिर तो शाह हुसैन की काफ़ी, फिर गाना तो ना ना हुआ।
नहीं नहीं, मैं यही तो मैंने कहा है कि बहुत पुराना, उसको बाद में फिर रिक्रिएट करते रहे हैं ना, उसका फिर एक जो रीमिक्स वर्जन जो लेटेस्ट जो लास्ट जो मुझे याद है ना, वो यानी इंतहाई हिट है, वो हर जगह, यानी ना सिर्फ वो एक सिर्फ पाकिस्तान या इंडिया हो, जहाँ जहाँ भी सुना जाता है, यहाँ तक कि वो अंग्रेज़ भी, जैसे नुसरत फ़तेह अली की कुछ ऐसी कवालियाँ हैं ना जो ना भी समझ आ रही हो लेकिन वो सुनी ज़रूर जाती हैं।
अच्छा, हाँ हाँ। अच्छा, हम्म हम्म, अच्छा अच्छा। हाँ हाँ, हम्म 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 हम्म, हाँ हाँ। शाह हुसैन का कलाम है, इतने बड़े सूफी शायर हमारे मोहल्ले में रहते हैं, यानी हम उनके मोहल्ले में रहते हैं लाहौर में, जहाँ से हमें तो मेला चिरागा उनका लगता है आज तक, तो उनका कलाम और वो उन्हीं का है ना, वो भी ਮਾਏ ਨੀ ਮੈਂ ਕਿਹਨੂੰ ਆਖਾਂ हैं, दर्द ਵਿਛੋੜੇ ਦਾ ਹਾਲ, तो ये तो उन्हीं का है।
मैं वही कह रहा हूँ ना। हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म। तो ये उन, हाँ हाँ। हम्म, ऐसे ही है। हम्म
मैंने मैंने मुझे सिर्फ इस लाइन से याद आ गया, मैंने कहा NADIYON PAAR Ranjhan दा थाना, कीता कौल ज़रूरी जाना,
हम्म हम्म। उसको उन्होंने चेंज सिर्फ इतना किया है।
ਮਿੰਨਤਾਂ ਕਰਾਂ ਮਲਾਹ ਦੇ ਨਾਲ, हैं हाय, हम्म, हाँ हम्म, हम्म,
हम्म। इन्होंने रांझन दा थाना नहीं ना किया, जो गाने में लेके आए ना तो उसको सजन दा थाना कर दिया।
चलो उन्होंने मैंने उनके उनको बदल दिया, वही है ज़ाहिर है।
तो हाँ, जो असल है वो तो वो है ना, लेकिन वो काफिया बनाने के लिए या गाने में बीच में लाने के लिए ना उन्होंने, हाँ।
हम्म, हम्म, हम्म। ਨਿਊ ਲਾ ਲਿਆ ਬੇਪਰਵਾਹ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਸ ਦੀਨ ਦੁਨੀ ਦੇ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਨਾਲ।
हम्म हम्म।
तो मैं ये देखना चाह रहा हूँ, मुझे मैंने जैसा कहा कि मुझे ये देखने का है इंटरेस्ट के ये अब बेहतर किया है, या अक्सर ऐसा होता है ना कि जब आप उसको एक चीज़ बहुत ही ज़बरदस्त बन चुकी होती है तो उसको फिर वो लेवल अप यानी कि करना बड़ा मुश्किल होता है, उसको मेंटेन करना या उससे बेहतर बनाना।
हम्म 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 हाँ। हाँ हम्म हम्म
तो वो मैं देखना चाह रहा हूँ कि ये अगर ख़राब ना कर दिया हो, जिसका मुझे डर है, तो देखते हैं।
चलो देखते हैं। वैसे सूफिया के कलाम को बिगाड़ना जो है वो कोई अखलाकियात में नहीं आता।
हम्म।
क्यों? ये तो एक अखलाकी जुर्म है।
कमर्शियल हो गया भाई, हर चीज़ अब अखलाक कौन देखता है, ये देखने वाली चीज़ तो है, लेकिन हम्म
तो होने चाहिए, एथिक्स होने चाहिए हर चीज़ के लिए ना। ये आर्ट है और आर्ट के लिए आप वो उसने खुदा के लिए कहा हुआ है कि उस दीन दुनी दे शाह दे नाल न्यू ला लिया बेपरवाह दे नाल।
हम्म हम्म।
तो आप क्या दिखा रहे हो, क्या बना रहे हो, क्या बना रहे हो?
वो वो तो ये कह रही है कि ਜੇ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਆਣਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਆਣਾ ਤੇ ਨੌ ਨੂੰ ਵੇਚ ਦੇ।
हाँ वो क्या होता है? नाव से अच्छा वो कश्ती जो बोट बोट।
नाव हाँ कि जिसमें से तूने दरिया क्रॉस करके आना था, ਜੇ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਆਣਾ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਵੇਚ ਦੇ। वो ये कह रही थी, नहीं सुना?
शाह हुसैन अगर इस जमाने में होता और वो तो देख देख लेता, उसने अपना सर पीटना कि ਮੇਰੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੋ ਕੀ ਰਿਹਾ।
और डुब के मर जाता। हाय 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 हाय।
ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਵੀ ਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਟੁਰ ਗਏ, ਇਹ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ।
हम्म। हाँ। उसने उसी नाव में खुद ही छेद करके ਅੱਧੇ ਰਸਤੇ ਡੁੱਬ ਜਾਣਾ ਸੀ।
हाँ। अल्लाह तौबा अल्लाह तौबा अल्लाह तौबा अल्लाह तौबा करो तौबा।
हाय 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 हाय। लेकिन गाना ठीक था। ये मैं ये अगर वीडियो लगी होगी तो आंखें बंद करके देख लूँगा, नहीं तो मैं ज़्यादातर वैसे इसको सिर्फ सुनने के लिहाज से ही ठीक है, क्योंकि विजुअली इसमें
हाँ। हम्म, हम्म। अच्छा आपने अगर सुनना है ना तो हामिद अली बेला ने ये काफ़ी गाई हुई है, वो आप सुनोगे आप किसी और दुनिया में पहुंच जाओगे, मतलब रूहानियत में।
हम्म हम्म। चले वो भी कर लेंगे, मैंने तो नहीं सुनी हुई, तो हो सकता है कि बहुत सारे लोगों ने जो हमारे देखते हैं उन्होंने भी ना सुनी हो, तो हम किसी दिन कर ही लेते हैं उस पर।
हाँ हाँ हामिद अली बेला की आवाज़ में। हाँ हाँ हम्म, हाँ असल जो है।
हाँ चलें चेक कर लेंगे।
हम्म,
बल्कि मैं आपको वो भी सुनाऊंगा जो जिसका मैं बता रहा हूँ आपको, वो वाला भी बड़ा अच्छा है।
अच्छा। चलो
बेशक वही वाली बात है कि बिगाड़ा ही हुआ है, रीमिक्स हुआ हुआ है तो, लेकिन यानी कि बहुत ज़्यादा मैंने सुना है, लोग सुनते ही हैं और बड़ा अच्छा है।
हम्म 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 हम्म
इसका जो जिसकी वजह से मैं कह रहा हूँ कि वीडियो ज़्यादा देखना, कि ये मुझे लगता है कि अगर किसी और के ऊपर पिक्चराइज हुआ होता ना तो बहुत ज़्यादा अच्छा और लग रहा था।
हम्म। नहीं अगर उन्होंने बनाना था तो उसको धुमाल बना देते, धुमाल की शक्ल बना देते, ये जिस तरह का डांस दिखाया गया है वो तो ठीक है।
पता नहीं है बारह नहीं, डांस की बात मुझे वो उसमें उससे मैं एतराज़ है ही नहीं, वो तो उन्होंने कमर्शियल करना ही था।
हम्म
जब वो उसको रीमिक्स कर दिया तो वो कमर्शियल हो गया, उससे फिर आगे वो जितना मर्जी उसमें गाने डालें या जो मर्जी करें, उससे फिर फ़र्क नहीं पड़ता।
हम्म हम्म हम्म
जब आप थोड़ा सा दाग लगाना हो या फिर आप पूरी की पूरी कपड़े लपेट दें, उससे क्या फ़र्क पड़ता है।
हम्म हम्म
एक छींट भी उतनी है और बाकी चीज़ें भी उतनी है, वो चीज़ नहीं है।
हम्म
मुझे सिर्फ और सिर्फ ये है कि ये किसी यानी और अच्छी एक्ट्रेस पे होता या और जैसे कहते हैं कि फिर ज़्यादा निखर के आता। तो बहरहाल मैं ये मुझे एक फ़ील हुआ कि जो इसका वीक पॉइंट मुझे लगा वो यही कि वो जो janhvi वो उसके बजाय किसी और के ऊपर होना चाहिए था। तो क्योंकि वीडियो बाकी उन्होंने अच्छी बना ली हुई थी, जो एक उन्होंने बनाने का एक जो भी एक कॉन्सेप्ट था उसका वो ठीक था। बाकी ओवरऑल गाना भी सही था।
सूफिया के कलाम के साथ ही करना बेहतर नहीं है, मुझे तो नहीं पसंद आई ये बात।
लोग अब चेंज हो गए हुए हैं, अब किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक था गाना, बाकी एंजॉय करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, दुआ में याद है।
रब रखा।
अल्लाह हाफ़िज़।